म bento दोस्तों आप सभी कीसा करता हम उसरी माइचे के लफट कोटा राजिस्थान में तो आज मेरा हाथ में क्या है दिखाते हैं आपको और क्या है हम देखते हैं तो दोस्तों आज हम लाएं हैं पिजन्स के लिए रोटी जी हां रोटी है दौस्त रात की बची वी रोटी को हम आज आपको दिखाते हैं कि किस तरह से हम इनको निकाल करके लाखने हैं और हम इसको निकाल कर इसमें जो भी है हम इसको मसलते हैं बड़ी जाते हैं अच्छे से ठीक है इससे बेबी अच्छे होते हैं दोस्तों पिजन्स के जो बेबी है इसको ये आसानी से टूट जाती है रात की जो होती है आपने देखा होगा देखिए कितने आसानी से टूट रही है तो ये इसमें अच्छा रहता है पिजन्स के लिए अब हम इसको दोनों हाथों से मसलते है और देखते हैं फिर अभी देखिए हमने थोड़ा सा इसको कर दिया है मौस्चर इसको और भी करेंगे हम यह जो बड़े बड़े टुकड़े हैं इसको और हमें बारिक और छोटे करना है देखिए बारिक हम करते जा रहे हैं और देखिए पिजन्स भी आ रहे हैं आसपास से यह दाल गला रहा है अपनी तो इसको हम और बारिक पतले से मौस्चर कर रहे हैं ठीक से आने के लिए तयार है दोस्तों हो गई यह बारिक कुछ और भी है जो इन्हें हम मोटे टुकड़ो को और पारिक पतले से कर लेते हैं दोना हतों से यह अच्छे से मौस्चर हो जाती है देकि दोस्तों हो चुगी है बारिक और हम इसको खिलाने के लिए रखेंगे परिंदो रख दे हैं आपके सामने याँ पर चलो देखते हैं को रखोना आता है गार एक तो वहीं सब्वाइब हैं और वह आच्छुक्ए हैं और अब आपके सामने देखिए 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 एक और भाई सब्वाइब है आ चुकी हैं ही देगे को रहा हमारे वाइड